Hello everyone, welcome back to a new video. तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि मैं किस तरीके से बीस हज़ार रुपये का कैपिटल को, बीस हज़ार रुपये का कैपिटल को किस तरीके से मैं दो करोड़ में कन्वर्ट करूंगा, वो भी सिर्फ और सिर्फ तीन साल के अंदर में। तो गाइस ये प्योर जो पूरा वीडियो है, मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि इस वीडियो में कैसे मैं बीस हज़ार रुपये का कैपिटल को किस तरीके से मैं दो करोड़ में कन्वर्ट करूंगा, इसमें मुझे क्या-क्या चैलेंजेस फेसेस करना पड़ेगा। तो बेसिकली ये पूरा जो कंप्लीट जो वीडियो है अभी जो हो रहा है, राइट, इसमें मैं खुद जो है चैलेंज ले रहा हूँ खुद से कि बीस हज़ार रुपये का कैपिटल को किस तरीके से मैं दो करोड़ में कन्वर्ट करूँगा। तो मैं खुद से ये चैलेंज जो है ले रहा हूँ, राइट। ऐसे चैलेंज जो है आप भी ले सकते हैं। हालांकि अभी के टाइम पे बहुत सारे यूट्यूबर जो है, या तो फिर आप देखेंगे कि बहुत सारे Telegram पे जो आप रील्स वगैरह देखते हो, राइट, उसमें भी बहुत सारे लोग ऐसे बनाते हैं, ठीक है। लेकिन मैं आपको जो ये जो चैलेंज जो होने वाला है, मैं सोचा कि नहीं इस चीज़ को यूट्यूब पे भी दिखाना चाहिए, ताकि जो बिगिनर ट्रेडर जो है, राइट, जो बिगिनर ट्रेडर जो है ये इस चीज़ से किस तरीके से डील करेंगे एंड ये कैसे हो सकता है, राइट। तो चलिए शुरू करते फिर, एंड मैं आपको बताऊंगा कि इसमें कैसे आपको कितना परसेंटेज लेना चाहिए, कितना आपका टारगेट होगा, मंथ वाइज आपका कितना रिटर्न ऑफ इंटरेस्ट जो आर ओ आई बोला जाता है वो किस तरीके से होगा, राइट। तो ये पूरा कंप्लीट जर्नी मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो हम कैसे करेंगे चलिए देखेंगे हम आगे जाके, राइट। एंड इसके बाद मैं आपको एक कैलकुलेशन शीट भी दूंगा एंड मैं आपको दिखाऊंगा ये अभी कि कैसे हम करेंगे। और हाँ, मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, ये आ, ऐसे नहीं होने वाला है कि बहुत जल्दी हो जाएगा या तो फिर तीन साल में कैसे पॉसिबल होगा, कितना परसेंट का जो रिटर्न है, राइट, इस पूरा कंप्लीट मैं आपको अभी दिखाता हूँ कि ये चीज़ कैसे पॉसिबल होगा। और हाँ, इस चीज़ को आप भी कर सकते हो। चलिए देखते हैं यहाँ पे। ओके, तो गाइज यहाँ पे स्टार्ट करता हूँ मैं मैं आपको दिखाता हूँ जो भी कैलकुलेशन शीट है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको जो है कैलकुलेशन शीट मिल जाएगा, इसका जो भी Excel Sheet होगा। मैं आपको सबसे पहले समझा देता हूँ कैसे होना, आपको करना है ये। आप उसको डाउनलोड करके आप खुद भी उसको एडिट वगैरह कर सकते हो। तो एनीवेज, ये जो है बीस हज़ार रुपये का कैपिटल को दो करोड़ में कैसे मैं जो है चैलेंज जो मैं ले, लेने जा रहा हूँ, वो भी तीन साल के अंदर में कैसे ये पॉसिबल है और कौन सा ये करेंगे, कितना परसेंट का आर ओ आई निकालेंगे, क्या होगा नहीं होगा, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ। और हाँ, इससे पहले और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको पूरा कंप्लीट ये जर्नी देखना है तो आप चैनल को अभी भी अभी के अभी सब्सक्राइब कर दो यूट्यूब चैनल को। एंड दूसरा, जो भी मैं ट्रेड करूँगा आगे फ्यूचर में, वो ट्रेड मैं आपको भी शेयर करूंगा गाइस, तो आप भी मेरे साथ ये चैलेंज को जो है ले सकते हो, ठीक है, डेफिनेटली। तो आप क्या करो, Telegram चैनल ज्वाइन कर लो, क्योंकि हर एक ट्रेड जो भी मैं ट्रेड करूंगा, हर एक ट्रेड मैं Telegram चैनल पे जो है प्रोवाइड करूंगा। तो उससे क्या होगा ना, मैं जो ट्रेड लूंगा आप भी वो ट्रेड लेंगे, तो उससे आप जो ये खुद भी वो ट्रेड को कंसिडर करेंगे। एंड सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप करना चाहते हो एंड Telegram पे मैं जो भी शेयर करता हूँ वो सबके सब एडुकेशन पर्पज़ के लिए होता है, ठीक है। तो आप भी कर सकते हो इस चीज़ को। तो एनीवेज स्टार्ट करते देखो यहाँ पे, देखो सबसे पहले मेरे पास यहाँ पे बीस हज़ार रुपये का कैपिटल है और मैं हर महीने मैं हर महीने क्या करूँगा, ट्वेंटी परसेंट का आर ओ आई निकालूंगा। और हाँ गाइस, जो भी आपका प्रॉफिट होगा वो बस आर ओ आई बेस्ड होना चाहिए, ना कि डबल ना कि ट्रिपल, आर ओ आई बेस्ड होना चाहिए, राइट, प्रॉपर। अगर आप आर ओ आई बेस करते हो तो फिर आप इजीली बीस हज़ार रुपये का कैपिटल को दो करोड़ में इजीली आप कन्वर्ट कर सकते हो। तो एनीवेज गाइस, तो अगर मैं बीस हज़ार का कैपिटल यूज़ करता हूँ, ये मेरा इन्वेस्टमेंट है और ये तीन साल के अंदर होने वाला है, ठीक है, दो हज़ार चौबीस से दो हज़ार सत्ताईस तक, ठीक है। तो ट्वेंटी परसेंट करके अगर मैं यहाँ पे आर ओ आई निकालूँ ट्वेंटी परसेंट करके, तो बीस हज़ार रुपये का यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट होता है, वो होता है चार हज़ार रुपये। यानी कि मैं आज तो, हालांकि आज फर्स्ट फरवरी है, यानी कि ये वीडियो शायद कल अपलोड होगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे डेट चेंज, चेंज कर लेना जब भी आप स्टार्ट करो। हालांकि इसके नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको ये दिखाऊंगा कि मैं कौन सा Demat account ओपन करने वाला हूँ एंड उस Demat account में मैं जो भी बीस हज़ार रुपये का कैपिटल जो है मैं ऐड करूँगा, डिपॉजिट करूँगा, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। एंड उसका जो आईडी नंबर होगा, जो भी Demat account का जो आईडी नंबर है, राइट, वो आईडी नंबर भी मैं आपको शो करूंगा इसके नेक्स्ट वाले वीडियो में, ठीक है। वो भी वीडियो आने वाला है जल्द, राइट, या तो मैं संडे को डाल दूंगा या तो मंडे को, ठीक है। तो हो सकता है मैं मंडे से स्टार्ट करूँ इस वाले चैलेंज को, राइट। तो एनीवेज आप लोग यहाँ पे उसको देखते रहना। तो एनीवेज, तो बीस हज़ार का ट्वेंटी परसेंट हुआ चार हज़ार रुपये, राइट। तो ये अभी मेरे पास आया ये twenty four thousand, total capital हो गया ट्वेंटी फोर थाउजेंड। और हाँ, जो भी मैं चार हज़ार रुपये का ये प्रॉफिट करूँगा वो ब्रोकरेज, ब्रोकरेज चार्ज देने के बाद जो चार हज़ार रुपये बचेगा उसकी बात करो गाइस। ब्रोकरेज चार्ज हम यहाँ पे ऐड नहीं करेंगे, ब्रोकरेज चार्ज छोड़ करके चार हज़ार रुपये का प्रॉफिट होना चाहिए। किसी महीने में हो सकता है थोड़ा सा ज़्यादा हो, किसी महीने में हो सकता है थोड़ा सा कम हो सकता है। तो एनीवेज मैं कोशिश करूंगा कि हर महीने ट्वेंटी परसेंट करके इसका निकालने की, राइट। तो अभी मेरे पास कैपिटल होगा कितना, ट्वेंटी फोर थाउजेंड। अभी इस ट्वेंटी फोर थाउजेंड को नेक्स्ट महीने के लिए फिर से ट्वेंटी परसेंट करके लेना पड़ेगा। तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट हुआ यहाँ पे चार हज़ार आठ सौ रुपये। तो टोटल कैपिटल कितना हुआ गाइस मेरे पास, मेरा कैपिटल टोटल हुआ यहाँ पे अट्ठाईस हज़ार आठ सौ रुपये, राइट। अभी इसको, इस अट्ठाईस हज़ार रुपये को नेक्स्ट महीने के लिए फिर से ट्वेंटी परसेंट करना है। तो इसको अगर नेक्स्ट महीने के लिए ट्वेंटी परसेंट करें तो यहाँ पे फिर यहाँ पे फाइव थाउजेंड सेवन हंड्रेड हो रहा है, राइट। तो अभी मेरे पास कैपिटल कितना हुआ, थर्टी फोर थाउजेंड। इसको अगर मैं और एक महीने के लिए करूँ, तो, मतलब ट्वेंटी परसेंट करके compounding, आपको हाँ compounding ही करना है। तो मेरे पास कैपिटल जो है देखो चार महीने के बाद, चार महीने के बाद मेरे पास कैपिटल जो है डबल हो रहा है, राइट। ट्वेंटी थाउजेंड से स्टार्ट किया और देखो यहाँ पे फोर्टी वन थाउजेंड का हो गया। हो सकता है थोड़ा कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है गाइस, किसी किसी महीने में थोड़ा कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है। तो एनीवेज मैं ट्वेंटी परसेंट करके पकड़ रहा हूँ। तो यहाँ पे अगर मैं इसको कंसिस्टेंटली रखूँ राइट। अगर मैं यहाँ पे इसको कंसिस्टेंट लिखूँ तो हर चार महीने के बाद यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, ये डबल हो रहा है, हर चार महीने के बाद देखो ये डबल हो रहा है, राइट। तो एनीवेज मैं आपको दिखाता हूँ आप एक लाख रुपए पर मंथ कैसे अर्न कर सकते हैं, ये भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। रुको, इसको मैं फिलहाल हाइड कर देता हूँ, अभी मैं आपको बताता हूँ। देखो अगर आप ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ स्टार्ट करते हो राइट ट्रेडिंग, और आप ट्वेंटी परसेंट करके लेते हो, आप, आप फिफ्टीन परसेंट करके ले लो ना, जैसे आप यहाँ पे फिफ्टीन डालोगे ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा, राइट। आपको ये मैं सबसे पहले बता देता हूँ, जो भी आपका परसेंटेज है, जो भी आपका कैपिटल है, सबसे पहले आपको यहाँ पे कैपिटल डालना है। सपोज टेन थाउजेंड का कैपिटल है, आपने डाला और आपको पंद्रह परसेंट करके लेना है, तो ये ऑटोमेटिकली चेंज होते रहेगा गाइस। आपको कोई भी कैलकुलेशन वगैरह कुछ नहीं करना है, बस आपको यहाँ पे अमाउंट डालना है, ऑटोमेटिकली हो जाएगा। एनीवेज, तो अगर मैं ट्वेंटी परसेंट करके करता हूँ ट्वेंटी थाउजेंड का, तो मैं एक लाख रुपए पर मंथ पहुंचूंगा दो हज़ार पच्चीस तक, अगस्त तक। देखो मैं हर, अ, महीने में एक लाख रुपए करके कमाऊंगा, एक लाख छः हज़ार रुपये, राइट। तो उसके बाद क्या करो, एक लाख रुपए पर मंथ कमाओ दो हज़ार चौबीस के बाद, मतलब, अ, पच्चीस तक, राइट। उसके बाद हर महीने एक लाख रुपए कमाओ एंड उसको विड्रॉ करो, एक लाख रुपए कमाओ उसको विड्रॉ करो। लेकिन ये तब तक होगा जब तक आप इसमें जो भी आपका कैपिटल होगा, इस कैपिटल से आप कोई भी पैसा विड्रॉ नहीं करोगे, ये तभी पॉसिबल है गाइस, राइट। तो एनीवेज ये हुआ एक लाख की बात। अभी अगर इसको मैं कंटिन्यू रखता हूँ तो देखते हैं हम कब तक जो है, अ, दो करोड़ में पहुंच जाएंगे। इसको मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको। ओके, तो यहाँ पे देखो, अ, इसको और थोड़ा नीचे लेके आता हूँ। ओके, नहीं हो रहा है अभी भी। ओके, यहाँ पे देखो ये फाइनली हो गया दो करोड़ रुपए। देखो इसको फरवरी से स्टार्ट करेंगे हम 2024 से, एंड देखो 2027 तक, 2027 तक ये जो है पहुंच जाएगा, 2027 मार्च तक ये पहुंच जाएगा। देखो दो करोड़ रुपए, आप यहाँ पे कैलकुलेशन कर सकते हो, राइट, दो करोड़ रुपए। लेकिन इसको compounding करना है गाइस, compounding करोगे तभी ये पॉसिबल है, राइट। यहाँ पे देखो तो इस तरीके से ये पॉसिबल है। और इसी चीज़ को गाइस, इसी चीज़ को अगर मैं 2027 लास्ट तक अगर मैं कंटिन्यू रखता हूँ, तो लास्ट तक अगर मैं इसको कंटिन्यू रखूंगा ना, तो उसके बाद देखो क्या होता है। तो उसके बाद अगर आप देखेंगे यहाँ पे देखो, अ, दो हज़ार अट्ठाईस, 2028 जनवरी के बाद हर महीने में दो करोड़ रुपए कमाऊंगा। देखो हर महीने, और यहाँ पे हुआ ये रहा, तो इसको मैं यहाँ पे हाईलाइट कर देता हूँ। तो 2027 मार्च तक मैं पहुँच जाऊँगा दो करोड़ रुपए में। एंड इसको अगर मैं कंटिन्यू करता हूँ तो 2028 के फर्स्ट जनवरी पे 2028 तक मैं पर मंथ दो करोड़ रुपए कमाऊंगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ये रहा, राइट। तो आपको ये कैसे लगा calculation guys, mind blowing, right. I hope आपको अच्छा लगा होगा। और हाँ, नीचे ये Excel Sheet में आपको ये, अ, ये भी मिल जाएगा, यूट्यूब चैनल का लिंक, Telegram का लिंक यहाँ पे ये रहा, इसमें क्लिक करना तो ये ज्वाइन हो जाएगा, राइट, ऑटोमेटिकली। तो ये आपको, मैं आपको ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देता हूँ, आप उसको कर लेना। सिंपल आप यहाँ पे अमाउंट डाल देना, अमाउंट यहाँ पे दस हज़ार रुपये डाल दो एंड यहाँ पे आप पाँच परसेंट करके कर लो, तो ये ऑटोमेटिकली चेंज होते रहेगा, ठीक है। तो जो भी आप कैपिटल इसको यूज़ करोगे, बहुत सारे लोग इस वीडियो को देख के हो सकता है एक लाख रुपये से स्टार्ट करें, तो एक लाख रुपये से आप कर लो, उसका भी हो जाएगा। तो ये आपको पूरा कैलकुलेशन शीट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो एनीवेज अभी ये जो पूरा का पूरा चैलेंज जो है गाइस होने वाला है, राइट, ये पूरा प्रॉपर रूल्स बेस्ड होने वाला है, राइट, रूल्स बेस्ड। और हाँ, किसी किसी महीने में यहाँ पे लॉस भी होगा, तो जिस महीने में लॉस होगा वो कैसे उस लॉस को जो है टैकल करना है, उसको कैसे अवॉइड करके चलना है बड़े बड़े लॉस को, राइट। एंड हमें हमेशा प्रॉफिट ही करना है। कभी कभी लॉस भी होगा गाइज, लेकिन उस लॉस को हम जो है मैं आपके साथ शेयर करूंगा एंड उस लॉस को कैसे, उस लॉस के साथ डील कैसे करना है। बहुत सारे लोग ऐसे भी बोलते हैं कि छोटा कैपिटल से जो है बड़ा पैसा नहीं बन सकता है गाइज, लेकिन गाइज अगर आप discipline के साथ चलेंगे ना तो आराम से बन सकता है, आराम से। तो एनीवेज इसके साथ साथ मैं आपको आगे जब इसके नेक्स्ट वीडियो आएगा, हो सकता है उसके नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको दो स्ट्रैटेजी भी यहाँ पे शेयर कर दूं कि मैं कौन सा स्ट्रैटेजी यूज़ करूंगा इस वाले जब मैं चैलेंज को आ, करूंगा, राइट, तब मैं कौन सा स्ट्रैटेजी यूज़ करूंगा वो भी मैं आपको शेयर करूंगा। और गाइस हाँ, जो भी मैं ट्रेड लूँगा वो आपको Telegram चैनल पे मिल जाएगा, वहाँ पे आप ज्वाइन हो जा, हो जाना। एंड उसके साथ साथ जो है यहाँ पे यूट्यूब लाइव स्ट्रीम भी होंगे इस वाले चैनल पर नेक्स्ट वीक से, यानी कि मंडे से, हो सकता है कल से हो जाए, ठीक है। आप मेरे साथ बने रहना एंड इस चीज़ को आप मेरे साथ स्टार्ट करो खुद, तो देखना है कंटिन्यूसली आप मेरे साथ ग्रो होते रहेंगे, राइट। हो सकता है गाइस देखो two thousand seven, two, two thousand twenty seven तक आ, मैं कोशिश करूंगा इसको उससे पहले ही करने के लिए। हो सकता है उससे पहले ही हो जाए, अगर उससे पहले हो गया तो बहुत अच्छी बात है, अगर उसके हो सकता है ये सक्सेस भी हो जाए या तो ना भी हो जाए, तो जो भी होगा गाइस मैं इसको पूरी तरीके से कोशिश करूंगा। तो यहाँ पे जो भी है गाइस आप बोलो हर हर महादेव, यहाँ पे जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दो, जय श्री राम डाल दो, जो भी है आपको डालना है डाल दो, राइट। हम देखेंगे इसको एंड इसको कंटिन्यू करेंगे हम लोग। तो जय ट्रेडिंग अड्डा, राइट, जो भी ट्रेडिंग अड्डा लवर हो यहाँ पे, वो आप स्पैम कर दो इस वीडियो को, शेयर कर दो कहीं ना कहीं पे, क्योंकि इस वीडियो के साथ हो सकता है बहुत सारे यूथ जो होगा, राइट, वो लोग भी इंस्पायर होगा इस वीडियो से, राइट। हो सकता है वो लोग भी स्टार्ट कर दे। अगर आपको स्टार्ट करना है आप भी कर सकते हो, आपने अपने दोस्त लोगों के साथ भी आप शेयर कर दो ये, राइट, बहुत अच्छा लगेगा मुझे। तो एनीवेज तो यहाँ पे आज ख़त्म करते एंड इसके नेक्स्ट पार्ट आप ज़रूर देखना। नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप सॉरी मैं किस तरीके, मतलब वो जो Demat account है वो Demat account का आप आईडी मैं आपको बता दूंगा, ये रहा आईडी, हर महीने में उसका आपको वेरीफाई PnL भी दिखाऊंगा, ठीक है। तो आज यहीं पे रखते, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट।